हेलो दोस्तों, आज हम बादाम की badam Patti बनाने वाले हैं। तो चलिए हम बनाते हैं, देखिए कैसे बनता है।
तो सबसे पहले हमने ये 500 ग्राम मूंगफली लिया है, जिसको देखिए ये पिंक वाला जो हल्का होता है वो लिए हैं। और ये 300 ग्राम हमने गुड़ लिया है, जिसको हम हमारे बिहार में मीठा भी बोला जाता है। तो हम सबसे पहले अब कढ़ाई रखेंगे और ये जो हमारी मूंगफली है, कढ़ाई को देख लेंगे कि गर्म हुआ है कि नहीं। उसके बाद ये जो हमारी मूंगफली है इसको डालेंगे, इसको भूनेंगे, क्योंकि बिना भूने तो badam Patti बनती नहीं है। तो पहले हम डालेंगे इसको अच्छी तरीके से चला चला के हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। देखिए कैसे भून रहे हैं। जब अच्छी तरीके से भुना जाएगा तो ये खुद ब खुद लाल हो जाएगा और बीच से फटने लगेगा। देखिए ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे इसको भूनते रहें। देखिए हमारी मूंगफली कितनी अच्छी तरीके से भुना गई है, दिख रहा है बीच बीच में फटा हुआ है, मतलब अच्छी तरीके से हमारी मूंगफली अब भुना चुकी है। अब इसको हम प्लेट में एक निकाल लेंगे। इसको प्लेट में निकालने के बाद हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब हमको क्या करना है, हमको इसमें सौंफ डालना है। सौंफ को हम कढ़ाई में डाल करके हल्का भून लेंगे ताकि इसमें सुगंध थोड़ा ज़्यादा आ जाए, भून देने से हो जाता है। और उसके बाद हम अदरक का ये टुकड़ा लिए हैं, इसको ऊपर से छील देंगे। छीलने के बाद इसको कूट लेंगे। देखिए कैसे कूट लिए हैं, इसको हम फिर साइड में रख लेंगे। और जो ये हमारा 300 ग्राम गुड़ था, इसको हम ऐसे खड़ा नहीं डालेंगे, नहीं तो जल्दी नहीं गलेगा। इसको हम सिलबट्टे पे इसको फोड़ लिए हैं। देखिए इसको फोड़ करके छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं और इसको हम अब प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकाल करके साइड कर लेंगे। उसके बाद देखिए कैसे हमारे 300 ग्राम गुड़ है और जो हमारी मूंगफली थी वो तब तक ठंडी हो चुकी है। तो हम ये जो सूप होता है, हमारे बिहार में इसको सूप बोला जाता है, इसमें रख करके इसको ऐसे मसल मसल का मसल मसल करके इसके ऊपर जो छिलका है उसको निकाल लेंगे। देखिए एक बार मसल के निकाल के फटक लीजिए, इसको साइड कर लीजिए, फिर एक बार मसलिए, जो बाकी रहता है वो निकल जाएगा। और देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमारी मूंगफली एकदम साफ़ हो गई है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे कि कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई का गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। अब हमको गुड़ का बनाना है, वो बनाने के लिए तो हम इसमें पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालने के बाद कढ़ाई जब गर्म हो जाएगा तो इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और उसके बाद इसमें हम जो गुड़ कूट लिए थे, तोड़ लिए थे छोटे-छोटे टुकड़े में, इसको अब हम इसमें डाल देंगे। गुड़ डालने के बाद देखिए डाल देंगे। उसके बाद इसको हाई फ्लेम पे हम इसको चलाते रहेंगे। हाई फ्लेम को हाई ही रहने दें क्योंकि हमारे जो गुड़ है उनको गलाना है। तो ये हमारे गुड़ गल रहे हैं, देखिए आधा गल चुका है। हाई फ्लेम ही अभी रखेंगे, लो नहीं करेंगे। देखिए हमारा गुड़ गल गया है। उसके बाद इसमें जो हम अदरक कूटे हुए थे वो डाल देंगे और जो हमारे सौंफ थे वो भी डाल देंगे। देखिए अब कितनी अच्छी तरीके से पूरा एकदम बुलबुला ऊपर की तरफ आ रहा है। तो इसको थोड़ा मीडियम फ्लेम कर देंगे, ज़्यादा हाई भी नहीं, हाई टू मीडियम पे इसको हम धीरे धीरे ऐसे पकाते रहेंगे ताकि इसमें जो बोला जाता है दो तार वाली चाशनी या जो पकड़ने का इसमें कैपेसिटी होता है वो आ जाए। देखिए अभी नहीं हुआ है, ये गिर जा रहा है हमारे छोलनी पर से, तब इसको हम ऐसे कर कर के कर कर के पकाते रहेंगे। देखिए अब ज़्यादा बड़ा बड़ा बुलबुला आने लगा, हो गया है। अब इसमें हम हो जाने के बाद देखिए साइड से छोड़ता है, उसके बाद हम इसमें मूंगफली डालेंगे और मूंगफली डाल करके इसको अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम इसको नीचे रख देंगे और फिर इसको ज़्यादा टाइम नहीं, मिला करके तुरंत एक प्लेट में हम निकाल देंगे। ज़्यादा टाइम रखिएगा तो फिर निकलेगा नहीं ना इसका कुछ बन पाएगा पट्टी। तो इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और प्लेट में निकालने को देखिए ऐसे फैला करके आप काट करके भी बना सकते हैं, नहीं तो आप इसको गोल गोल बनाएं या लंबा बनाएं, आपको जिस शेप में बनाना है आपको ऐसे बनाना है तो ऐसे फैला करके, हम ऐसे नहीं बना रहे हैं। देखिए हम गोल कर करके इसमें हल्का पहले थोड़ा हाथ में पानी लेना है कि हाथ में चिपके नहीं, हल्का पानी लेकर के देखिए ऐसे पहले हल्का हल्का, ज़्यादा क्योंकि गर्म होता है हाथ में चिपक जाएगा। देखिए ऐसे कर करके अब हमारी badam Patti एकदम रेडी है खाने के लिए। देखिए देखिए कितनी अच्छी तरीके से लग रही है। आपको जिस शेप में badam Patti बनानी है आप बना सकते हैं। हमको यही शेप बनाना था तो हम इसी शेप में बना लिए हैं। देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमारी badam Patti जब एकदम ठंडी हो गई है तो दिखने में कितनी अच्छी लग रही है।